नमस्कार दोस्तों, स्वागत थे आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों, पूरे 90 सालों के बाद 31 अगस्त 2023 दिन गुरुवार को दिखेगा सावन पूर्णिमा का चांद बारह राशियों में से इन चार राशिवालों की लगेगी लोटरी मालक्षमी के आशिरवात से पूरे 90 सालों के बाद 31 अगस्त दिन गुरुवार को सावन पूर्णिमा के दिन बन रहे दिव्य और दूरलब महाशुब सयोग माहालक्षमी योग में अब 12 राशियों में से चार राशिवालों की किसमत चमकने वाली है इन चार राशी वालों की इस दिन यानी सावन पूर्णिमा के दिन लोटरी लगने वाली है ये चार राशी वाले करोड़ पती बनने वाले हैं ये चार राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं खुद धनकी देवी मा लक्ष्मी अब इन चार राशी वालों के घर सावन पूर्णिमा के धिन पधार रही है जिससे इन चार राशी वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मा लक्ष्मी दूर करने वाली है और अब इन चार राशी वालों के जीवन में मा लक्ष जिससे अब इन चार राशी वालों का जीवन बदल जाएगा जी हां दोस्तों ये भागेशाली चार राशियां कौन-कौन सी है जिनकी मालक्ष्मी के आशिरवात से 31 अगस्त दिन गुरुवार को श्रावन पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी योग महाशुब सयोंग बनने से लोटरी लगने वाली है ये चार राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं ये चार राशी वाले करोडपती बनने वाले हैं इस वीडियो में उन्हीं चार खुशनसीब और भागेशाली राश्यों के बारे में बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू पूर्ण रहने वाला है दोस्तों वीडियो शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं मालक्ष्मी के सच्चे भगत इस वीडियो को एक लाइक अभी करें और कमेंट बॉक्स में जै मालक्ष्मी अविश्य लिखें जिसे मालक्ष्मी का आशिर्वात आपको प्र भाई वाली पूर्णिमा को श्रावन या फिर श्रावनि पूर्णिमा कहते हैं धार्मिक घ्रंटों में ही इस दिन स्नान तप और दान का विशेश महत्व है सावन पूर्णिमा के दिन ही रक्ष्रा बंदन का त्योहार भी मनाया जाता है मध्य भारत और उत्तर भारत में कज्री पूर्निमा का पर्ववी श्रावन पूर्निमा के दिन ही मनाया जाता है इसी दिन यग्यो पवित्र पूजन और उपनेन संसकार करने का भी विधान है चंद्रदोश्री मुक्ती पाने के लिए भी श्रावन पूर्णिमा सबसे श्रेष्ट पूर्णिमा मानी गई है जी हाँ दोस्तों श्रावन पूर्णिमा विभिन शेत्रों में अलग-अलग प्रकार से मनाई जाती है अतहे इस दिन होने वाली धार्मिक धरमकान बहुत ही मैत्वपूर्ण फलदाई होते हैं इस बार श्रावन पूर्णिमा का पवित्र पावन पर्व आपको बता दे इस बार श्रावन पूर्णिमा है उसका प्रारंब 30 अगस 2023 दिन बुद्धुवार को सुबह 11 बजे से पूर्णिमा प्रारंब हो जाएगी और अगले दिन यानि 31 अगस को सुबह 7 बज कर 7 मिनिट पर ये पूर्णिमा समाप्त हो जाएगी तो उद्याद इथी के अनुसार श्रावन पूर्णिमा का पवित्र पावन पर्व इस बार 31 अगस 2023 दिन गुरुवार को है जी हाँ दोस्तों 31 अगस को श्रावन पूर्णिमा है इस दिन आप सुबह जल्दी उठे सुर्यो अदे से पहले उठे स्नान आदी से निवरत हो जाए और संबव हो सके तो इस दिन किसी पवित्र नदी में गंगा नदी में आपको स्नान करना चाहिए यदि इस दिन किसी पविटर नदी गंगा नदी में सनान करणा संभव न हो सके तो आप घर पर ही नहाने वाले पानी में गंगा जल की कुछ बूंदे डालकर सनान करें और सनान करते हुए मन ही मन ओम नमो भगवते वासु देवाय नम मंतर का जाप करें इस प्रकार घर पर ही स्नान करने से चाप करने से आपको गंगा स्नान के बराबर कफल प्राप्त होगा स्नान आदी से निर्वत्र होकर आप तामे के लोटे में भगवान सुर्यद्वे को एक लोटा जल अविश्य अर्पित करें दोस्तों पूर्णिमा पर रक्षा बंदन मनाने की भी परंपरा है इस दिन देवी देवताओं का पूजन कर रक्षा सूत्र बांधे इस दिन पित्रों के लिए तरपन भी आपको अविश्य करना चाहिए इस दिन गाय को चारा चीटियों और मचलियों को आटे में आटे के द चंद्र दोश से मुक्ति मिलेगी और एक बात का ध्यान रखे जब रात को चंद्र उधे हो तो आपको उस समय कच्चा दूद चंद्र उधे होते होते समय चंद्र देव को अरपित करना चाहिए ऐसा करने से आर्थिक परेशानिया दूर हो जाती है धन प्राप्ति के योग बनते हैं तो कच्चा दूद चंद्र उधे के समय चंद्र को अविश्य अरपित करे लाब मिलेगा आपको चंद्र दोश से तो आपको मुक्ति मिलेगी मिलेगी आपको अनेकों फायदे होंगे लाब मिलेगा आपको और साथ ही साथ इस दिन भगवान विश्नुजी और धन की देवी माता लक्षमी की पूजा का विधान है तो इस दिन पूरे विधी विधान से भगवान विष्णुजी और माता लक्षमी के दर्शन से धन और स्मृधी की प्राप्ति होती है इस दिन भगवान विष्णुजी माता लक्षमी की विधी विधान से पूजा अर्चना क सुबह शाम घी का दीपक जलाएं, आर्ती करें, प्रसाद वितरन करें, समिस्त मनोकामनाई आपकी भगवान विश्णुजी माता लक्ष्मी पूर्ण कर देंगी और इसी दिन श्रावन मास में भगवान शिर्वत की विशेश पूज़ा अर्चना की जाती है, तो आपको इसल श्रावन पूर्णिमा के दिन भगवान शिव को अविश्य अर्पन करें, समिस्त मनोकामनाई भी पूर्ण हो जाएंगी, लाब होगा, दोस्तों अब बात करते हैं, उन चार भागेशाली राश्यों के बारे में, जो धन की देवी माता लक्ष्मी की क्रिपा से श्रावन प राशी वाले करोडपती बनने वाले हैं, धन से माला माल बनने वाले हैं, यूं कहें कि स्वयम विधाता भी इनको धन से माला माल बनने से नहीं रोक सकते, तो चलिए बात करते हैं उन खुशनसीब भागेशाली राश्यों की, क्यूंकि माता लक्ष्मी की क्रिपा से प्रपति बनने से माला माल बनने वाले से इन चार राशी वालों को कोई नहीं रोक सकता चलिए शुरू करते हैं दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं मालक्ष्मी की कृपा खुश नसीब और भागिशाली राश्यों पर होती है मालक्ष्मी धन की देवी मानी जाती है सनातन धरम के शास्त्रों और पुराणों में वर्नित है कि यदि किसी पर धन की देवी मालक्ष्मी की कृपा हो जाती है तो उसके घर कभी धन और वैभव की कमी नहीं होती लेकिन क्या आप इस बात से परिचित है कि मालक्ष्मी का सुभाव बेहत चंचल माना जाता है ऐसा कहा जाता है कि धन की देवी मालक्ष्मी एक चेगे टिक कर नहीं रह पाती यही वज़य है कि मनिश्य के जीवन में धन सम्मंदी उतार चड़ाव हमेशा आते ही रहते हैं धन की देवी को प्रसन करने के लिए लोग तमाम प्रकार के उपाय भी करते हैं जिससे मा खुश होकर व्यक्ति को माला माल बना दे मा की क्रिपा उन पर बनी रहे दोस्तों आज की समय में इंसान को कही तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है इसका सबसे पहला कारण है आर्थिक तमगी इसके अतिरिक्त मनिश के जीवन में ऐसे उतार चड़ाव गरहों की चाल से भी निरंतर होते रहते हैं इसलिए मनिश्य हमेशा से ही भविश्य को लेकर काफी उत्सुक रहते हैं इसी क्रम में इस बार अब विशेश महासयोंग बन रहा है जिसमें मालक्ष्मी अब बारा राशियों में से चार राशियों पर बहुत अधिक प्रसन हो गई है इन पर अपनी क्रिपा बरसाने वाली है आपकी जानकारी के लिए बता दे जैसे कि हमने बताया है मनिश्य के जीवन में ग्रहों की चाल का बहुत बड़ा महत्व होता है इनकी चाल से सीधे हमारे सामाने जीवन पर असर पड़ता है कभी कोई ग्रह किसी राशी के लिए खुश्यां लेकर आता है तो कभी दिकतों का सामना भी करना पड़ता है इसी क्रम में इस बार के मा सयोंग से मा लक्ष्मी इन चार आशी वालों पर बहुत अधिक प्रसन हो गई है यूं कहें कि इन चार आशी वालों की अब लोटरी लगने वाली है जी हाँ दोस्तों ऐसा सयोंग जीवन में कभी कभी ही आता है जिसमें मा लक्ष्मी स्वयम चार राशी वालों पर अपनी कृपा बरसाने वाली है जी हाँ दोस्तों अब इन चार राशी वालों के जीवन में मा लक्ष्मी के आशिरवात से अपार खुश्यों की प्राप्ति होने वाली है इन चार राशी वालों पर मा लक्ष्मी की विशेश खृपा होने वाली है उन चार खुशनसी भागेशाली राश्यों में से पहली राशी है कन्या राशी कन्या राशी वालों को बता दे मा लक्ष्मी आप लोगों के जीवन में बड़ा परिवर्तन लाने वाली है जी हां दोस्तों आपके लिए समय अत्यन्त शुव रहने वाला है और मा लक्षमी के आशिरवाद से आपको धन लाब की प्राप्ति होने वाली है धन समंदित अनेग प्रकार के लाब आपको प्राप्त होने वाले हैं धन प्राप्ती के अनेक अवसर कन्यार राशी वालू अब आपको मा लक्ष्मी के आशिरवाद से प्राप्त होने वाले हैं मा लक्ष्मी स्वयम आपके घर पधार रही है और आपकी जोली अब खुश्यों से भरने वाली है जल्दी ही आप सारी कठिनायों का सामना कर पाएंगे और आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करेंगे आपकी आर्थिक सिती में सुधार होगा और आपका जीवन सुखमय बनेगा साथी साथ जो लोग व्यापार करते हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफ़ा होगा साथी साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी सम्मेंदित कोई बहुत बड़ी खुशकबरी प्राप्त होने वाली है कन्या राशी वालों कहना गलत नहीं होगा मा लक्षमी के आशिरवात से अब आपके जीवन में खुशियों का भंडार आने वाला है मा लक्ष्मी अब आपके जीवन में खुशियां भरने वाली है आपके जीवन में अब आपको अनेक प्रकार के लाब धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो है मेश राशी मेश राशी वालों को बता दे कि आपकी कुणली में जबरदस्त महालक्ष्मी योग बन रहा है ये संयोंग कभी-कभी ही बनता है जिसके कारण आपके लिए मा लक्ष्मी की सेवन से समय अब उत्तम रहने वाला है। आप जल्दी ही किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात करेंगे जो आपके जीवन की दशा पूरी तरह से बदल देंगे। बरपूर लाव मिलने वाला है। जो लोग व्यापार करते हैं उनका व्यापार दिन दुगना रात चोगना तरक्य करेगा। आपको हर जगे से अब लावी लाव मिलेगा। अब आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होने वाले हैं। साथी साथ जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छु के उनको मालक्ष्मी के आशिरवाद से संतान प्राप्ति का भी सुख मिलने वाला है। अब आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन होने वाला है। मालक्ष्मी स्वयम आपकी जोली खुशियों से भरने वाली है जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। जी हां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी है वो है कुम्ब राशी। कुम्ब राशी वालों को बता दे कि मालक्ष्मी अब आपके उपर बहुत अधिक प्रसन हो गई है। आपके उपर मालक्ष्मी की जवर्दस्त कृपा बन रही है जिसकी वज़े से आपके घर में सुख स्मृधी आएगी और पैसा बढ़ेगा अधिक धनलाब अब आपको होने वाला है कुमराशी वालो जल्दी कोई नया काम शुरू कर सकते हैं जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी आपकी आर्थिक सिती में सुधार होगा और आपके घर परिवार में शांती बनी रहेगी आपको बता दे कुमराशी वालो जो लोग व्यापार करते हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफ़ा मिलने वाला है उनका व्यापार दिन दुगनी राचोगनी तरकी करेगा साथी साथ जो लोग विदेश में जाकर नौकरी या पढ़ाई करने का सपना देख रहे हैं तो वो सपना उनका जल्दी ही पूरा होगा मालक्ष्मी की कृपा से आपकी सभी काम बहुत आसान तरीके से होने वाले हैं आपके सालों साल से रुके हुए काम अब सफलता पूर्वक पूरे होंगे आपको हर जगे से अब कुम राशी वालों लाभी लाब मिलने वाला है मा लक्ष्मी की जवर्दस्त कृपा आपके उपर बन रही है यूं कहें कि आपको जल्द ही अब लोटरी लगने वाली है कुम राशी वालों मा लक्ष्मी के आशिद्वात से अब आपको अनेक प्रकार के धनलाव प्राप्ति के योग हैं और आपके जीवन में अब बड़ा परिवर्तन होने वाला है जिसे आपकी खुश्यों का ठिकाना नहीं रहेगा और आपका जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी है वो है तुला राशी तुला राशी वालों को बता दे कि मा लक्ष्मी के विशेश कृपा आपके उपर बन रही है जिससे आपको बहुत जादा आर्थिक लाब होगा और इसके साथ ही पूर्व में की गई आपकी मैनत का परिनाम अब आपके सामने आएगा व्यवसाय में आपकी योगिता का प्रदर्शन अब सभी लोग देखेंगे तुला राशी वालों अब आप देखेंगे कि आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन हो रहा है जी हाँ दोस्तों मा लक्ष्मी आपके जीवन में अब ऐसा परिवर्तन लाने वाली है जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा आपके जीवन में अब खुशिया आने वाली है जी हाँ दोस्तों आपका व्यापार दिन दुगनी राज चोगनी तरक्य करेगा समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा आपको मित्रों का पूरा सयोग प्र हाई होगी अब आपको अनेकों प्रकार के लाब धनलाब तुलाराशी वालों प्राप्त होने वाले हैं साथी साच लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वो योजना इनकी अविश्य सफल होगी साथी साच लोग संतान प्राप्ति के तुलाराशी वालों अब मालक्ष्मी के आशिरवात से आपको हर जग से लाब ही लाब मिलेगा नौकरी करने वालों को नौकरी में पदोनती और वेतन वृधी के योग है जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उन्हें मन चाही नौकरी प्राप्त होने वाली है कहना गलत नहीं होगा तुला राशी वालों मा लक्षमी के आशीरवाद से आपकी सभी इच्छाएं अब पूर्ण होगी समय अब पूरी तरह से आपके पक्ष में रहेगा जी हाँ दोस्तों ये है वो भागिशाली राशिया जो मालक्ष्मी के आशिरवाद से अब धन से माला माल होने वाली है यूं कहें कि इन चार राशिवालों को करोड़ों का धन मिलने वाला है ये चार राशी वाले माला माल होने वाले हैं इन चार राशी वालों को मा लक्ष्मी के आशिरवात से इनके जीवन में अनेकों प्रकार का लाब, धनलाब और बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होगी जिसे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों मालक्ष्मी का आशिरवात आप सभी को प्राप्त हों दोस्तों आपसे अनुरोध है आप कमेंट बॉक्स में सचे मन से जै मालक्ष्मी जरूर लिखे और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें जै मालक्ष्मी